हेलो दोस्तों तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी, चटपटी, मसालेदार भेलपुरी बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका। अगर आपने इसे एक बार घर में इस तरह से बना लिया तो यकीन मानिए मार्केट से लाना भूल जाएँगे, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होती है और बच्चों से लेकर बड़ों को बहुत ही पसंद आती है। आप इसे हल्की फुल्की भूख में बनाइए या फिर चाय के साथ। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो भेलपुरी बनाने के लिए सबसे पहले तो बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें हम एक बड़े साइज़ की प्याज को बारीक चॉप करके डालेंगे और एक बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप करके डालेंगे, बीज और रस को निकाल देंगे। दो से तीन हरी मिर्च को एकदम बारीक कट करेंगे और साथ ही इसमें हम मिलाएँगे चौथाई चम्मच के करीब काला नमक और चौथाई चम्मच ही यहाँ पर ऐड करेंगे हम सफ़ेद नमक। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब चिली सॉस। अगर चिली सॉस नहीं है तो आप इसकी जगह पर हरी चटनी ले सकते हैं। और साथ ही अब यहाँ पर ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब Chaat मसाला। और अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो कप लैया, जिसको हम मुरमुरे बोलते हैं। इसको हमने अच्छे से साफ़ करके लिया है, बहुत ही Crispy है ये, तो इसको भी हम ऐड कर देते हैं। और अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो कप के करीब कॉर्नफ्लेक्स। कॉर्नफ्लेक्स को मिलाने से भेलपुरी हमारी बहुत ही Crispy और टेस्टी बनती है और बच्चों के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया होता है, तो आप इसको ज़रूर मिलाएं। और इसको भी हम ऐड कर देते हैं। और चौथाई कप के करीब यहाँ पर हमने ली है भुनी हुई मटर, जो मार्केट में मिलती है, मसाले वाली मटर है। इसको मिलाने से भेलपुरी हमारी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चौथाई कप के करीब यहाँ पर हम इसको भी ऐड कर देते हैं। और चौथाई कप लिया है हमने भुने हुए चने, इसके छिलके को हमने निकाल करके लिया है। और साथ ही चौथाई कप यहाँ पर हमने रोस्टेड मूंगफली ली है, इसको हमने हल्का सा भून करके लिया है, बहुत ही Crispy हो गई है ये। साथ ही यहाँ पर एक पैकेट हमने कुरकुरे और एक पैकेट चिप्स को हल्का सा क्रश करके लिया है। इनको मिलाने से हमारी भेलपुरी बहुत ही बढ़िया बनती है। और अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे आलू भुजिया। तो यहाँ पर हमने आधा कप के करीब आलू भुजिया ले ली है, आप चाहे तो बेसन के सेव हों वो भी ले सकते हैं। और अब यहाँ पर हमने एक नींबू के रस को निकाल करके ऐड कर दिया है। नींबू के रस से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अब सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें हमें और ज़्यादा कोई भी मसाले नहीं डालने हैं। इसी से जो हमारी भेलपुरी बनेगी ना, बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही Crispy रहेगी ये। तो अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर बॉयल आलू को कट करके भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसको तो अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है इस तरह से। आप चाहें तो लैया की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए बढ़िया से इसको हमने मिक्स कर लिया है। अब इसको हम थोड़ा सा कवर करके टॉस कर लेते हैं। जैसे कि मार्केट में कवर करके टॉस करते हैं तो बहुत ही बढ़िया से मिक्स हो जाते हैं मसाले, उसी तरह से हम इस तरह से इसको थोड़ा सा टॉस कर लेंगे। तो ये देखिए एक मिनट अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लिया है और हमारी भेलपुरी बन करके तैयार हो गई है। दो से तीन मिनट में ही ये बन करके तैयार हो जाती है, देख सकते हैं ना। और मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया बनती है ये। जब आप घर में बनाएंगे तो सभी प्लेट भर करके खाएंगे, सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर आप उनको इस तरह से घर में ही बना करके खिलाएंगे तो बच्चे हों या बड़े, मार्केट से भेलपुरी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर हमारा एक फ्लेवर बन करके तैयार हो गया है, खट्टा तीखा चटपटा, जो सभी को बहुत पसंद आता है। चलिए अब दूसरा फ्लेवर भी हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी भेलपुरी बर्तन में बचा ली थी, अब इसमें हम ऐड करेंगे इमली का सॉस, यानी कि इमली की खट्टी मीठी जो चटनी होती है वो यहाँ पर हम एक से दो चम्मच के करीब ऐड करेंगे। Bhel Puri में जो खट्टा मीठा फ्लेवर आता है वो इसी से आता है, तो दो चम्मच के करीब इसको भी हमने ऐड कर दिया है। और मीठा फ्लेवर तो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, तो इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए अब हमारी ये दूसरा फ्लेवर बन करके तैयार हो गया है। आप इसको भी सर्व करिए, जो भी आपको पसंद हो दोनों में से कोई भी बनाइए, बहुत ही बढ़िया लगता है और झटपट बन करके तैयार होता है। तो जब भी आपको हल्की फुल्की भूख हो या फिर शाम की चाय के साथ कुछ खाने का दिल करे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही झटपट बनती है। तो आपको ये मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी Crispy चटपटी Bhel Puri बनाने का तरीका कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.